हेई गाईज तो आज हम बना रहे हैं ऐसी कुलफी जिसको खाकर मन खुश हो जाएगा आपका कोई भी तियोहार, ओकेशन, कोई भी फंक्शन में आप बनाईए ये वाली कुलफी और खाईए इसे बिल्कुल गेल्ट फ्री क्योंकि हम इसमें यूज करेंगे ऐसे ही इंग्री कोई भी डाप जो हम खाते हैं उसकी डाप जो हम पीते हैं फिर ये डाप की गिवी के पीसेज करके मिक्स्टर जार में एड करिए फिर लीजिए हाफ कप भिगोई वे काजू काजू 6-7 खंटे के लिए भिगो दीजिए तभी ये रिच क्रीमी वाला टेक्शिर देंगे जो कोनेट जैगरी भी यूज कर सकते हैं फिर मैंने लिए हैं ये चार खजूर ये बिल्कुल वह सॉफ्ट वाले खजूर होते हैं इनका बीच निकाल कर इसमें एड कर दीजिए इससे भी इस ये एक स्वीतनर की तरह काम करेगा और नाच्वल स्वीतनर है ये खजूर फिर इस में कुछ एड कर ये केसर तो ये सारे मिक्षर को आप प्लेंट कर लीजिए मिक्सर जार में और फिर ये वेडी हो गया आपका आइस क्रीम का बेस सर्च इसे खाएंगे ना तो कोई गेल्ट नहीं होगा आपको और टेस्ट में भी ये बहुत अच्छी है मतका कुलफी का टे चोटी चोटी तो मैंने सोचा इसको इसी में ही जमाएं तो हमने इसे फिल कर दिया है इस मेजरमेंट से मेरी ये सारे वेडी हो गये हैं और इसे मैंने ओवरनाइट फ्रीज कर दिया था तो ये अब एक्चली इसमें आप ये भी ध्यान रखेगा कि क्लिंग रैप लगा दे इससे ice crystals अंदर नहीं जाते हैं नहीं तो कितना भी करिए ice crystals ice cream में आ ही जाते हैं बट ये use करने से बिलकुल भी नहीं आएंगे अब मैं आपको दिखाऊंगे इस ice cream का texture जब ये जम जाएगी तो ice cream हमारी जम गई है overnight मैंने रखा था इसको फ्रीज में और ये मैं आपको काट के भी दिखाती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट ये बिलकुल भी वैसी हार्ड नहीं है जिसको हमको काटने में भी प्रॉब्लम आए तो ये वाली ice cream आप जरूफ से ट्राइ करिएगा और अगर आपको वैसी पी अच्छी लगी तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करि और ये इसका टेक्शर देखे तो ये ice cream आप जरूर ट्राइ करिए इस होली के सीजन में और गर्मियों में आपको ये ice cream इतनी राहत देगी कि वो गिल्ट नहीं होगा कि हमने क्यों market के ice cream लाके consume किया क्योंकि गर्मियों में ice cream थंडा तो हमें बहुत अच्छा लगता है खा वेट लॉस जर्नी पे हैं या अगर आप कोई fitness program फॉलू करते हैं तो ये वाली ice cream आप जरूर से खा सकते हैं तो इस होली खेलिये रंगों के साथ ना कि अपनी health के साथ थैंक्स पर वाचिंग टेक केर